दोस्तों नमस्कार, मैं पंडित ब्रजभूषण शर्मा आप लोगों के सामने एक बार फिर आप सबका अपने YouTube channel Pandit Brijbhushan Sharma Brij future point के पे मैं आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपको जिस वीडियो पे चर्चा करने जा रहा हूं, ये हमारे हिंदुस्तान का एक सब में बड़ा एक त्यौहार होता है, दीपावली पूजन। मैं इसके ऊपर कई भावों से बना मैंने वीडियो बनाने का विचार बनाया। समय की कमी के कारण मैं जल्दी नहीं बना पाया, लेकिन चलो जब भी मेरे पास समय मिला तो मैंने इसे बनाने का प्रयास किया। दोस्तों लक्ष्मी पूजन क्या होता है, क्यों होता है, इनके पीछे की आज मैं लॉजिकता को बताना चाहता हूँ। दोस्तों आप पूजन करें या ना करें ये तो आपकी इच्छा है, इन सब बातों को माने या ना माने ये भी आपकी इच्छा है, लेकिन जो कुछ मैं आपको बोलने जा रहा हूं, बताने जा रहा हूं, उसका मनन और चिंतन करें। मनन और चिंतन करके अपने मन में उन बातों को बिठाएं तो ये भी आपके पूजन के समान है। पूजन एक प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया के लिए पहले हमें अपने मन को शुद्ध करना पड़ता है। अगर हमारा मन शुद्ध नहीं है तो हम किसी भी प्रक्रिया को करें उसमें सफलता नहीं मिलती। फॉर एग्जाम्पल, आपको खांसी हो जाती है, आपके फीवर हो जाता है और आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर आपको दवाई देता है अच्छी से अच्छी, आप दवाई खाते हैं, दवाई खाने के बाद आप ठीक हो या ना हो, शाम के टाइम या जब भी आपको अच्छा होती है आप कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं, तो क्या आप ठीक हो जाएंगे? नहीं। तो इन्हीं सब बातों को मैं आज बताना चाह रहा हूं, लक्ष्मी पूजन क्या है, कैसे है, तो इसे आप थोड़ा सा सीरियसली सुने और वीडियो अगर लंबी हो जाए तो इसे पूर्ण रूप से देखें, क्योंकि जब तक आपको सच्चाई का ज्ञान नहीं होगा आपके अंदर अज्ञानता का वास रहेगा और अज्ञानता का वास आपको कभी लक्ष्मी पूजन या कोई भी पूजन आपको तरक्की करने नहीं देगा। अगर गलती से आपकी तरक्की हो भी जाती है, आप कहते हैं कि मैं तो बहुत धनशाली हूं, पैसा है, तो वो क्षणिक है, स्थायी नहीं है। इस बात का ध्यान रखना। ज्ञान रूपी गंगा धन है और वो स्थायी होती है, ये कुदरत दे के भेजती है, वो संसार से नहीं ईश्वर से ही मिलता है। जो संसार में महान व्यक्ति पैदा हुए हैं वो महान व्यक्ति थे, संसार में आके उन्हें तराशा गया है, वो उन्हें बनाया नहीं गया। उसमें किसी का भी आप नाम ले सकते हैं। दोस्तों मैं अब वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों को फिर एक बार नमन करता हूं और मैं आप लोगों को कहता हूं कि अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती हैं, मेरा लिखा हुआ सब कुछ पसंद आता है, तो आपके पास मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें करें, लाइक करें करें, क्योंकि आज ये जो मैं आपको वीडियो बना रहा हूँ बहुत खास होने वाली है। आशा करता हूँ कि आज इस वीडियो को आप सबके लिए बहुत उपयोगी और इस तरह से बनाऊँ। ईश्वर से भी ये प्रार्थना करूँगा कि दिवाली आप सबके लिए बहुत शुभ हो।
और जो इसे सुने उसका जो ज्ञान प्रबल हो उसके लिए मैं बहुत शुभकामनाएं दूंगा। आप सबको मैं दिवाली की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ मैं वीडियो बनानी शुरू करता हूँ। दोस्तों, दिवाली का पूजन, दिवाली क्या है, लक्ष्मी किस तरह हमारे घर में आएगी, हमारे धन की वृद्धि कैसे होगी, हमारे हेल्थ का सुधार कैसे होगा, हमें कर्ज से मुक्ति कैसे मिलेगी, हमें सुख समृद्धि के लिए क्या करना पड़ेगा, व्यापार समृद्धि के लिए कैसे, पितृदोष शांति के लिए क्यों, नजर दोष कैसे ठीक हो, ऊपरी बाधा के लिए, ग्रह क्लेश के लिए, मैं इन सब बातों का इसी दिवाली के ऊपर आपको विस्तार से वर्णन करने जा रहा हूं। दोस्तों, दिवाली को हम बात करते हैं ऐसे त्योहार की, ऐसे पर्व की जिस पर माँ लक्ष्मी के आगमन की प्रतीक्षा करते हैं। माँ लक्ष्मी का आगमन हम किसे कहते हैं? वास्तविकता में व्यक्ति जब अपने जीवन के अंदर कोई भी कार्य करता है, कोई भी कार्य को मन की ऊर्जा लगाकर करता है, पूरा एफर्ट्स करता है, उसके अंदर एक प्रोटीन भर जाता है और जो एफर्ट्स होते हैं रिव्यूज में बदल जाते हैं। यानी कि कोई भी कार्य जब पूर्ण रूप से करता है, उस कार्य को पूर्ण करने के बाद उसे जो फल की प्राप्ति होती है उसे ही लक्ष्मी का फल कहते हैं। लक्ष्मी का फल, लक्ष्मी धन नहीं, किसी कार्य की सफलता को प्राप्त करना लक्ष्मी का फल है। हर एक व्यक्ति अपनी दिनचर्या को आरंभ एक ही थॉट से करता है कि आज मैं अपना काम करूं जिससे मैं अपनी लाइफ के अंदर, अपने परिवार के अंदर कुछ वैल्यूएबल कर पाऊं। तो मैं दिवाली के पर्व, दीपावली पर ये त्यौहार, इनका प्रयोजन क्या है करूं, इनका प्रयोजन क्या है, इस पर्व पर हम किसकी बात करते हैं। माँ लक्ष्मी के आगमन से पहले हमारे भारतवर्ष में एक प्रथा थी जो चलती आ रही है। हम घरों की सफाई करते थे, यह पहला नियम था। हर दीपावली से पहले हर घर की सफाई की जाती थी। यह केवल दीपावली से पहले ही की गई सफाई को माँ लक्ष्मी को लेकर आती है। और क्या होता है जब हम अपने घर की सफाई करते हैं, क्या होता है जिस व्यक्ति हम अपने घर की स्वच्छ बनाते हैं, ऐसा क्या होता है? इससे माँ लक्ष्मी के आगमन से जब हम बात करते हैं, हम किसी की बात करते हैं, एक व्यक्ति अपने घर को स्वच्छ बनाता है, यानी कि एक व्यक्ति अपने मन से स्वच्छ बनता है, अपने मन को शुद्ध करता है, सकारात्मक भाव पैदा करता है। पुरुष यानी कि वास्तु पुरुष की वह उत्पत्ति हो जाती है। जो पुरुषार्थ जब करता है तो वास्तु पुरुष बन जाता है। यानी कि जब ब्रह्मा जी ने कहा मेरा पुत्र मानस पुत्र है, मन से यानी कि मैं आपको दिमाग, आपके माइंड पुत्र यानी कि आपके माइंड के विस्तार, अपने माइंड के थ्रोट एफर्ट्स, अगर आपके माइंड में थ्रोट नेगेटिव होंगे तो आपके जो पुत्र की उत्पत्ति होगी या जो आपकी कार्यशैली होगी वो भी नेगेटिव होगी, वो थ्रोट भी नेगेटिव होंगे। तो उन्हें सही करने के लिए हमें माँ लक्ष्मी की पूजा का एक वो बताया गया और जिससे हम अपने मानसिकता को ठीक कर सकें। दोस्तों, मैं थोड़ा सा और बताना चाहूँगा इससे हटके ज्योतिषी विश्लेषण, रटा हुआ विश्लेषण नहीं, मेरा विश्लेषण आम आप, आप हर वीडियो को देखना, सबकी देखना, मेरी वीडियो आपको औरों से अलग हटके मिलेगी। उसके अंदर एक सकारात्मक भाव है। जब हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जा होती है तो हमारे घर का कौन सा ग्रह खराब हो जाता है आप अच्छी तरह जानते हैं, नहीं जानते तो मैं बताता हूं। हमारे घर के अंदर rahu जैसे ग्रह की उत्पत्ति हो जाती है। rahu क्या है? rahu एक गंदगी है। rahu जो व्यक्ति नहाता नहीं है, कई कई दिन तक नहीं नहाता, सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठता नहीं है, कई कई घंटे तक सोता है, रात को जागता है उल्लू की तरह, उसके यहां लक्ष्मी का वास नहीं हो सकता। धन का वास तो हो सकता है लेकिन लक्ष्मी का वास नहीं हो सकता। सब में पहले आप अपनी दिनचर्या को सुधारो। जब आपकी दिनचर्या सुधर जाएगी, अपने घर की गंदगी को खत्म करो। खाली दिवाली पे ही नहीं, हमेशा जीवन में अपनी शुद्धता और सफाई को लाओ और हमेशा अपने घर को पवित्र रखो। प्रतिदिन नकारात्मक ऊर्जा को निकालो। दोस्तों, जब हम बाहर से आते हैं, हम अपने गंदे, पहले हम क्या होता था, जूते बाहर उतार देते थे, घर में आके खाना खाते थे। आज हम जूते पहन के डाइनिंग टेबल में बैठते हैं। जो गंदगी हमारे घर में पैरों के साथ आज आती है, वो गंदगी धीरे धीरे बढ़ने लगती है। उसके बैक्टीरिया और बैक्टीरिया का बढ़ना rahu का बढ़ना है और उस घर के अंदर लक्ष्मी का वास नहीं होता। दोस्तों, सब में पहले अपने को सुधारो। हमारे ऋषि मुनियों ने हमारे ऋषि मुनियों ने लक्ष्मी का रूप देके हमारे मन की स्थिति को सुधारने का प्रयास किया, जिससे हम जीवन में अच्छाई की तरफ चलें। हमारे हमारे ऋषि मुनियों ने माना कि ये जो हमारे नौ पॉइंट हैं, जो नौ शक्ति द्वार हैं, इन्हें एक देवी देवताओं का नाम दिया, जिससे मानव उस लालच में, उस प्रलोभन में इनको सही रखेगा तो उनकी मानसिक, शारीरिक, आर्थिक सारी स्थिति ठीक होती चली जाएगी। दोस्तों, मैं इसी आधार पर आपको इस वीडियो के बारे में बहुत कुछ बताने की इच्छा रखता हूं और बताऊंगा। इसके अंदर मैं कुछ आपको उपाय उपाय भी बताऊंगा। और मैं जो कल एक वीडियो बनाने जा रहा हूं वो टोटकों पे होगी।
आप मेरी पिछली वीडियो भी देखें और कल भी देखना और आज ये भी देखना। मैं नित्य नियम एक एक, क्योंकि मैं थोड़ा लेट हो गया बनाने में, समय के अभाव में। कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त है, हमें जब जागो तभी सवेरा। दोस्तों, मैं पंडित बृजभूषण शर्मा, मेरे यहाँ पे यूट्यूब चैनल पे आप लाइक भी करें, सब्सक्राइब करें। मेरे यहाँ कंसल्टेंसी होती है मात्र ग्यारह सौ रुपये। दोस्तों, कोई भी पंडित, कोई भी भगत, कोई भी संसार का व्यक्ति आपका भला नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, भला आ करने का उद्देश्य सिर्फ आपका ही है। आप ही अपना भला कर सकते हैं। वो आपको दिशा बता सकता है, दशा बता सकता है, भला तो आपको ही करना है। इसलिए आप भ्रमित ना हो, बड़े बड़े पाखंडों में ना उलझें, बड़े बड़े खर्चों में ना उलझें। छोटे छोटे उपाय करके आप अपने को अपने को पवित्र और अच्छा बना के रखें। जिस दिन आपके अंदर संतोष की उत्पत्ति हो जाएगी, उस दिन आपके अंदर लक्ष्मी का वास हो जाएगा। जो ईश्वर ने हमारे भाग्य में हमें दिया है उसे कोई मिटा नहीं सकता, और जो हमारे भाग्य में नहीं है उसे हमें कोई दे नहीं सकता, और जो नहीं है उसे कोई ले नहीं सकता। फिर हम परेशान क्यों होते हैं? अपने कर्म को करो और आगे आगे चलते रहो। हमारी महत्वाकांक्षा हमें परेशान करती है। तो दोस्तों, मैं फिर आप लोगों से निवेदन करूंगा कि आप इसको थोड़ा समझें कि ये जो लक्ष्मी का टॉपिक मैंने बताया। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ इसके कुछ उपाय हैं, टोटके। कल मैं आपको विधि बताऊंगा। दिवाली पर, दिवाली के कुछ मैं अचूक टोटके बताता हूँ। दिवाली पर अपार धन शुभ वरदान पाने के लिए कुछ सरल उपाय जो मैं दोष के दीपों के पर्व पर कर सकते हैं। माँ लक्ष्मी खुश होकर आपको ये शुक्र वरदान देगी। आपको धन प्राप्ति के योग्य बनेंगे। धन प्राप्ति के लिए कि, किसी भी सरल उपाय को करके आप धन की प्राप्ति कर सकते हैं। दोस्तों, जितने मैं बता रहा हूं उतने नहीं कर सकते, मत करना। समय पहले सफाई का ध्यान रखना, अपनी सोच को सकारात्मक बनाना। अगर आपकी सोच सकारात्मक है तो आपको हर बुरी चीज़ में भी अच्छाई दिखाई देगी। अगर आपकी सोच नकारात्मक है तो हर अच्छी चीज़ में भी आपको बुरी दिखाई देगी। जैसे आपके थॉट होंगे वैसे ही आपका भला होगा। सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्त, हम पहली बात करते हैं ब्रह्म मुहूर्त। ब्रह्म मुहूर्त में लक्ष्मी जी के मंदिर में जाकर पूजा अर्चना करें। गुलाब का इत्र, गुलाब की अगरबत्ती, कमल पुष्प, लाल फूल, वस्त्र, खीर पूरी का भोग लगाएं। लक्ष्मी जी साल भर बनी रहेंगी। जो चीज आपको बता रहा हूं आप ध्यान से सुनो। चाहो आप दोबारा भी कमेंट करके या हमें कॉल करके भी पूछ सकते हैं। दूसरा जो मैं आपको बताया जाना चाह रहा हूँ, गन्ना, कमल पुष्प, कमल गट्टे, नाग केसर, आंवला, खीर का प्रयोग धन प्राप्ति के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब आप पूजा करें, इन चीज़ों का उपयोग करें, इनसे आपको धन प्राप्ति के मार्ग में प्रयोग में खुलते हुए नजर आएंगे।
मैं आपको दोस्तों धीरे धीरे से सारी बातें बताऊंगा, आप यथावत इनका पालन करें। जो आप दिवाली पूजन में नाग केसर कमल तथा लाल वस्त्र में बांधकर धन रखने की जगह पर रख दे, धन प्राप्ति आपको जरूर मिलेगी। चमत्कारी उपाय, दिवाली को किसी युवा सुहागन स्त्री को घर पर भोजन का मिष्ठान करवाकर लाल वस्त्र आदि उनके भेंट दें और आपके लिए आपको शुभ होगा। दोस्तों वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है तो आप चिंता मत करना, पूरी वीडियो सुनना, क्योंकि एक एक बात आपके मतलब की है। ठीक है। भाग्योदय, भाग्योदय नहीं हो रहा। अगर आपका जो लक्ष्मी जी का चने की दाल, चने की दाल कच्ची चढ़ाकर बाद में पीपल वृक्ष पर चढ़ा दें, ऐसा करने से आप कष्ट दूर होंगे, आपके अच्छे कामकाज आए दिन नजर आएंगे। क्योंकि चने की दाल, चना क्या है? बृहस्पति, बृहस्पति क्या है? लक्ष्मी। तो अगर हम चने की दाल का उपाय करेंगे तो हम सही होंगे। दोस्तों यदि हमारा बृहस्पति सही है तो हमारा घर, परिवार, पत्नी, बच्चे सब ठीक हैं। एक फिटकरी का टुकड़ा लेकर उतारें, उसे चौराहे पे फेंक दें। आपने ऊपर से एक फिटकरी का टुकड़ा उतार के उसे चौराहे पे डाल दें, ठीक है। इससे भी आपको एक अच्छी स्थिति मिलेगी। कार्यक्षेत्र, अच्छे काम को बार बार नजर लगना। रात्रि में कार्यस्थल पर एक फिटकरी का बड़ा सा टुकड़ा लेकर उतारे तथा चौराहे पर जाके फेंक दें। लक्ष्मी जी की तस्वीर पर कमल गट्टे की माला, हमेशा लक्ष्मी जी के लिए कमल गट्टे की मालाओं से जाप करना चाहिए। रुद्र अभिषेक करें, इससे धन प्राप्ति की योग बनेंगे। अपंग, गरीब, अनाथ व्यक्ति को भोजन एवं वस्त्र दान करें। लक्ष्मी जी की कृपा सदैव आप पर बरसेगी। बट वृक्ष के नीचे कोई भी पौधा निमंत्रण, निमंत्रण देकर घर लाएं। वट का वृक्ष होगा तो ज़्यादा अच्छा होगा, उसे अपने घर के गमले में लगा दे। उस वृक्ष की वृद्धि के साथ साथ आपके घर में भी वृद्धि होगी। जिस घर में झगड़े होते हैं, लक्ष्मी जी ऐसे स्थान पर नहीं रहती। इन बातों का हमेशा ध्यान रखें। अपने घर के माहौल को ठीक रखें। दिवाली वाले दिन किसी भी तरह की घर में कलह ना करें। जिस घर में स्त्री का सम्मान नहीं होता वहाँ पर लक्ष्मी जी का वास नहीं होता। इसलिए नारी का सम्मान करें। नारी ही एक लक्ष्मी का रूप है। दोस्तों फिर मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ और समझाना भी चाहता हूँ, जिससे कि आप लोग इस बात को समझें कि हमने जो भी कुछ किया है वो सत्य की तरफ प्रेरित है। दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने परिवार दोस्तों को शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे मेरा मनोबल बढ़ेगा और मैं आप सबके लिए ऐसे ही ज्ञान की रूपी वीडियो लाता रहूँगा। आपके लिए बस इतना ही। कल फिर मैं मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, जिसमें मैं दिवाली पूजन किस तरह करना चाहिए और कुछ टोटके बताऊंगा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी होती जा रही है। फिर मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मेरे यहाँ क्लासें भी चलती हैं, अगर आप क्लासों को ज्वाइन करें। अपने मन अच्छा है तो सब कुछ आपका अच्छा है। लक्ष्मी का वास आपके घर में है। अगर मन आपका अच्छा नहीं है तो कुछ भी चीज़ अच्छी हो वो आपके लिए बुरी है। दोस्तों नमस्कार, जय हिंद।